और मेरे पास कोई परपस ऐसा था नहीं जिंदगी का कि मैं क्या करूं और क्या ना करूं ध्यान में आने से पूर्व धन्यवाद थाइंक यू ग्रैटिचूड जैसे भारी भारी शब्द मेरे डिक्ष्णरी में तो थे लेकिन मैं इनसे कनेक्टेड नहीं थी मुझे पता नह सर प्रथम पिता महापत्री जी को मेरा साधर नमस्कार नमस्कार फ्रेंग्स मेरा नाम सरोज जैंग है मैं दिल्ली रोहिनी में रहती हूँ और मैं दिल्ली गौर्वर्मेंट से as a superintendent रेटायर हूँ पी एसेसम में मैं अरुना जी के माध्यम से आई अरुना जी पार्क में ध्यान से खाने आया करती थी और मैं भी पार्क में वॉक करने के लिए जाया करती थी वहां कुछ benches पर अक्सर मैंने काफी लोगों को पिरामिट कैपस पहन के अचांत बैठे हुए देखा और अरुना जी को मैंने कुछ धीरे धीरे बोलते हुए देखा उन लोगों ने मेरा ध्यान आकरशित किया और एक दिन में महां गई अरुना जी ने ना मुझे केवल ध्यान करने के लिए प्रेदित किया बलकि उन्होंने मुझे ध्यान सिखाया आना पाना सती ध्यान उन्होंने मुझे उसका महत्व भी बताया और वो सिखाया भी सही मेर ख्या-द्यान में इंट्र! मुझे अने लग गया। उन्होंने मुझे ध्यान करने के लिए बँछत प्रेडित चिया। और जब भी मेरी ज़िंदगी में कोई चैलेंजय आया थ्यान को लेके या किसी और प्रकार acquire मैंने उन्हें सदा अपने साथ खड़े हुए पाया, अरुणा जी से मिलने के कुछ ही दिन पश्चार, रिशिकेश में, जब ध्यान सत्र का महा ध्यान कुम शत्र का आयोजन हुआ, तो मुझे भी वहां जाने का अवसर प्राप्त हुआ, वहां पत्री जी को मैंने पहली बार देखा, मैंने पत्री जी के बा लंबी दाड़ी, सिंपल कपड़े और दूर से आते हुए मुझे बहुत ही लगे तो देवदूत की तरह ही मुझे नजर आए तो मेरे फेस पे एक हलकी सी स्माइल आ गई मैंने कभी जिन्दगी में लाइव गुरू धारण नहीं किये थे और लाइव गुरू में मेरा विश्वास भी नहीं था लेकिन जब पत्री जी स्टेज पर जाकर बैठे और उन्होंने बाकी स्टेज मैंने मोस्तली देखा है कि स्टेज पर जो गुरू है वो अकेले ही होते ह लेकिन जब उन्होंने कुछ और लोगों को भी स्टेज पर बैठने के लिए आमंत रित किया, तो मैं बहुत ज़्यादा हैरान हुई, मेरे लिए एक और आश्चेहरे था, वहां होने के बश्चात, फिर कुछ ही देर के बश्चात मैंने दिखा कि पत्री जी एक कुर्सी पर बैठे हुए हैं और बहुत से लोग उनको घेर कर बैठे हुए हैं, घेर कर खड़े हुए हैं और पत्री जी सबसे बात कर रहे हैं, किसी को बाबा कह रहे हैं, किसी को प्यार कर रहे हैं, किसी से हाथ मिला रहे हैं, मेरे लिए तो एक से एक आश्चेहरे ये घटित होता गय और मेरे मन में उनके लिए आदर की भावना उत्वन होने लग गई। कुछ देर के बाद लंज का समय हुआ और मैं जाकर मैं भी बाकी लोगों की तरह बोजन की पंक्ती में खड़ी हो गई। बोजन के बंक्ते में खड़े होने के बश्चात मैंने देखा कि पत्री जी वहाँ पर खीर बांट रहे थे, तो मेरे लिए एक से एक हिरान होने वाली बात है होती ही चली गई, और मैंने सुचा कि यह गुरू है और यह बोजन भी बांट रहे हैं, तो मैंने, जैसे मैंने प् चाना कि मेरी आँखे बंद हो गई और मैं धीरे से लाइन से बाहर आ गई। उस समय तो मैंने यह महसूस नहीं किया शायद कि पत्री जी ने खीर के साथ साथ मुझे ध्यान भी परोस दिया था। पत्री जी के फिर उसके अगले दिन पूर्णीमा थी और पूर्णीमा ध्यान का, पत्री जी के साथ हमने वहां काफी सत्र ध्यान के किये, मैं और मेरे पती दोनों ही, हम रिशिकेश गये थे चार दिन के लिए, उनके साथ दो तीन सत्र हमने ध्यान के किये, लेकिन पूर्णी ध्यान था, हम ध्यान में बिल्कुल नए थे, आना पानिया सती ध्यान के बारे में हम दोनों को कुछ नहीं मालुम था, लेकिन वो तीन घंटे कहां, कब, और कैसे बीट गए, वो हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं लगा, जब ध्यान खत्म हुआ, समाप्त हुआ, तो हम द गएंट से बहार आए, बहार चान अपने पूरे यौवन पे चमक रहा था, मा गंगा की लहरें और उसकी चाननी से नहा जैसी रही थी, बहुत ही सुन्दर वो द्रेशे था, लेकिन हमारा मन इतना शान्त और निर्मल हो चुका था, कि हम दोनों ने कुछ भी आपस में बात हो चुका था, और एक नशा सा दिमाग के उपर सवार हो चुका था, तो बिल्लकुल चुपचाक आके हम दोनों शान्त आवस्था में अपने कमरे में सो गए और सुभे उठे, आने का समय हो गया, वहां से देली आने के बाद, मैं वहां की बहुत सारी यादें अपने साथ स चहरा, उनका शान्त बहुत ही विनमरता पूरवक उनका जो वहवार था, वो मेरे मन में बसा रहा, और उनका ये शब्द बोलना, अपो दीपो भव, मेरे दिमाग में जैसे बैठ कया, मैंने उन्होंने एक तरह से रास्ता दिखा दिया था, कि अपनी लाइट खुद बनो, अपना रास्ता खुद चुनो, इंडिपेंटेंट बनो, ये उनका जो शब्द था, और उनका सांस के साथ जो गीत था, वो मुझे इतना भाया, कि मैं उसे अकसर गुन-गुनाती रहती थी, लेकिन फिर कुछ दिनों के बाद, जिन्दगी की आपा धापी में मैं कहो गई, और मुझे ध्यान का कुछ इतना ध्यान ही रहा कि मुझे मेडिटेशन करनी है, या क्या करना है, कभी-कभी मेडिटेशन करती और फिर कभी मैं उसको भूल जाती थी, लेकिन जब कौरोना काल के दौरान, PMC के द्वारा, जूम सेशन स्टार्ट हुए, उन जूम सेशन के द मैंने अरम्ब किया, धीरे-धीरे मेरा मन ध्यान में बहुत ज्यादा रमने लग गया, और ध्यान मुझे बहुत ही अच्छा लगने लग गया, कुछ ही दिनों के बाद मैंने महसूस किया, कि मेरा जो सौभाव है, उसमें सोख्ष्म परिवरतन हो रहे हैं, मैं अब पहले से ज्यादा शांत और आनंद में रहने लग गई, ये बातें मेरे पती ने भी महसूस की, मेरे बच्चों ने भी महसूस की, और मैंने खुद स्वयम ने भी महसूस की, मैं बिलकुल अब शांत रहती थी, और अपने काम में अपना लगी रहती थी, ध्यान में लगी रहती थी, ज ध्यान करने से मुझे यह समझाया कि इनसान का जो मन है वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली हो जाता है जब आप ध्यान करते हैं तो आपकी आँखों और चेहरे के साथ आपका मन भी शांत हो जाता है जब मन शांत होता है तो आप एक डीप ध्यान में चले जाते हैं जब आ आप किसी चीज़ को कैसे स्विकार करते हैं, पहले जो छोड़ी छोड़ी बाते बहुत बड़ी लगती थी, जटलताएं तो हर किसी के जीवन में होती हैं, चालेंजेज हर किसी के जीवन में होते हैं, लेकिन आप उनको कैसे स्विकार करते हैं, यह कला तो ध्यान में आने के बाद ही आई साकारात्मक्षब मुझे घ्यान में आने के बाद ही इसका मतलब समझाया और मैं जो मेरे आजपास छोड़ी छोड़ी घटनाएं घटित हो रही थी जो कुछ unwanted मेरी जिंदगी में लोग थे उन सब लोगों को मैंने मेरा नजारिया उन सब लोगों को धेखने का बदल गया अक्चुल में वो लोग नहीं बदले मैं ही बदल गई acceptance का मतलब यही होता है कि आप स्व्यम बदल जाओ और यह मेरे लिए एक तरह से वर्दान बन के आया ध्यान से मैंने मौन के महत्वों को समझा मौन रहना एक बहुत बड़ी कला है जब आप मौन होते हैं मै आने तीन-चार घंटे घर में बिल्कुल मौन रहने की practice की जब आप मौन होते हैं तो आपका मन भी आपके चेहरे और रांखों के साथ मौन होना शुरू हो जाता है और जब वो मौन होना शुरू हो जाता है तो आपके अंदर एक आत्म विश्वास एक हिम्मत और आप अप दिलान में आपको किसी भी तरह से साहक नहीं होते हैं आपके लग्ष्य तक पहुंचाने के लिए लेकिन अगर आप निरंतर ध्यान करते हैं तो आप इससे बहुत कुछ पा सकते हैं पत्री जी बहुत ही सुन्दर व्यक्या है सकारात्मक्ता और नकारात्मक्ता की स्वाप्रेम अपने आपको प्रेम करना क्या है यह तो मैंने ध्यान में आने के बादी सीखा यह तो मुझे पदा ही नहीं था कि कभी आप अपने आपको भी प्यार कर सकते हैं मैंने अपनी मम्मी को देखा अपनी दादी को देखा, मैंने उने हमेशा कारे रत देखा, अपने घर के कामों में व्यस्त देखा, और मैंने कभी उनको फ्री नहीं देखा, अपने लिए मैंने उनको कभी कुछ करते हुए नहीं देखा, मैंने देखा, मेरी मम्मी, मेरे फादर आर्मी में थे, और मम्मी ज पिलाई से खाया करते थी मैंने उन्हें कभी रेस्ट करते या अपने लिए कुछ करते हुए नहीं देखा तो स्वप्रेम इसका मतलब मुझे कभी नहीं पता था मुझे इसका मतलब तब ध्यान में आने के बाद ही पता लगा कि अपने आपको प्यार करना एक बहुत बड़ी कला है अपने आपको रिस्पेक्ट करना एक बहुत बड़ी कला है जब तक आप अपने आपको प्यार नहीं करेंगे तो आप दूसरों के लिए भी कुछ नहीं कर सकते हैं मैं एक ऐसे परिवार से आई थी जहां की मूर्ति पूजा होती थी और शाम को जब मेरे फादर अपने काम से आते थे तो वह आके हम सब भाई बयान और हमारी मदर हम सब एक जगा पे खड़े होके भगवान के सामने आरती किया करते थे और मेरे लिए अध्यात्मिक्ता सिरफ यहीं तक ही सिमित थी इसी चीज़ को मैं अध्यात्मिक्ता मानती थी कि हम भगवान की पूजा कर लेते हैं और जिंदगी की आपाधापी में ऐसे ही समय निकलता गया बहुत से प्रश्न मेरे दिमाग में आते थे जब मैं किसी की डेथ को देखती थी तो मैं अपनी मदर से पूछती थी कि ममा इनकी कैसी डेथ हुई है इनके सब परिवार वाले रो रहे हैं यह कहां चले गए हैं क्या यह कभी वापिस नहीं आएंगे यह सब बाते में अपनी ममी से पूछती थी लेकिन मेरी ममी भी शायद इन बातों का साटिस्ट्रेक्टरी जवाब मुझे कभी नहीं दे पाई उसके बाद मेरा विवाह हो गया और मैं यह प्रश्ण मेरे मेरे मन में ही दबे रह गया विवाह हो गया और मैं अपने बच्चों अपने पती और अपने नौकरी फुल टाइम मेरी जौब थी उसमें मैं इतनी व्यस्त हो गई कि शायद यह प्रश्ण कहीं पूरा मेरा जीवन बहुत ही सुख में जीवन था और उसमें मैंने कभी कोई चैलेंज अपने पती के साथ देखा नहीं और कभी इतना समय भी नहीं मिला कि मुझे इधर उधर कभी जांकने की या कुछ देखने की आवशकता पड़े फिर उसके लेकिन जब मेरे बच्चों की शादी हुई तब मैंने अपनी असली जिन्दगी के चैलेंजेज देखे क्योंकि जीवन इतना सुक मैं था और मैंने अपने बच्चों को इतने ज़्यादा गुण दिये थे कि मुझे कभी लगता नहीं था कि मेरे बच्चों को कभी कहीं से कोई तकलीफ उठानी लेकिन जब दो परिवार मिलते हैं और आपका बच्चा कहीं और जाता है और मेरी दो ही बेटियां हैं और मैंने उनको सब तरह के गुणन को दिये हैं और वो कहीं जाके वो एक पौधा प्रस्विटित होने के कोशिश करता है और उसको वैसा माहौल नहीं मिलता तो सबसे ज्यादा जो तकलीफ होती है वो मां को ही होती है और मैंने उस तकलीफ को महसूस किया और जिंदगी की असलियत मेरे सामने उभर कर आई कि जरूरी नहीं है कि आपको हमेशा हर जगा पौजिटिविटी मिले लेकिन जैसा भी महौल मिले आपको उसको अपनाना बढ़ता है और यही एकसेप्टेंस जो चीज है यह जो मैंने बाद में सीखी वो मुझे पहले भी सीखने का मौका मिला लेकिन मैं उसमें पूरी तरह से शायद नहीं उतर पाई और काफी दुखी रहने लगई काफी परिशान रहने लगई और अपने बच्चों की तकलीफ से मैं लग गई उसके बाद में रेटायर हुई रेटायर होने के बाद मेरा दिमाग बिलकुल खाली हो गया क्योंकि बच्चे भी अपने घरों में चले गया थे और मेरे पती भी अपने कामें व्यस्त थे और मेरे पास कोई परपस ऐसा था नहीं जिंदगी का कि मैं क्या करूं औ खुल गया जो जब ध्यान का खुला तो मैं उस रास्ते में जाती चली गई अंदर गुस्ती चली गई और मैं दीप मेरा ध्यान लगना शुरू हो गया और जूम सेशन्स तो जैसे मेरे लिए एक वर्दान ही बन के आए क्योंकि घर में बैठे बैठे आपको हर चीज प्राप में काफी आनन्द में रहने लग गई और मेरा मन काफी शान्त हो गया धिरे धिरे मैं और आगे बढ़ी और मैंने प्यमसी चैनल खोलके बहुत घ्रेट मास्टर्स को सुना मैंने शंगीता नहराजी को सुना प्रेमनाची को सुना और भी मैंने राम राजु-ैक्षा यह सब मैंने सुना इन सबको और इस सबको सुनने के बाद मेरा इन से मेरा ध्यान मेरा और यह उतरती गई ध्यान से मेरा लगावथ और भी जाधा गहरा होता चला कुछ समय के बाद मुझे 14 नमंबर को दीपावली का दिन था जिस दिन हमारी पीमसी चैनल का उधगाटन हुआ जहां मैं आज आप लोगों के सामने बैठी हुई हूई हूँ यह वह एक बहुत ही ज्यादा सुन्दर दिन था बहुत सुन्दर दिन था उस दिन दीपावली भी थी हमारी पीमसी चैनल का उधगाटन भी था नौर्थ इंडिया का और उसके साथ साथ मेरा जनम दिन भी था तो अरुणा जी बताया कि पत्रेजी सारा आ रहे हैं तो मैंने उनको एकदम से हां कर दिया कि हां मैं मैं जरूर जरूर आऊंगी और अपने गुरू के दर्शन क मैंने अब उनको अपने पूरे मन से गुरू मान लिया जो मुझे अंधकार से प्रकाश की और लाए जिनों ने सारा अपना सारा जीवन इस चीज में लगा दिया कि कैसे इस संसार को भातिकता से अध्यात्मिकता की तरफ मांसाहार से शाकाहार की तरफ और बहुत सारा उन् अंसार को सुंदर बनाने की possibilities हो सकती थी, वो उन्होंने की, तो वो दिन मेरे लिए बहुत सुंदर दिन था, उस दिन मैंने दुबारा से पत्री जी के दर्शन किये और मैं अपने जीवन में धन्य हुई, जब मैं बहुत सारे great masses को सुन रही थी, तो उस दोरान मैंने PMC हरयान में पशू जगत, पक्षी जगत, खनी जगत और इन सब चीजों के बारे में सुना, तो मेरा प्यार, इन सब चीजों की पेड़ हमें कितना देते हैं, प्रकरती हमें कितना देती है, यह सब चीजें तो कभी ऐसास ही नहीं किया था, पीपल का पेड़ हमें क्या देता है, ब ये सब चीजें तो शायद मैंने कभी जाने नहीं थी, मेरा पेड़ पौधों से अपना तो इतना जादा बढ़ गया कि मैं उनको तहे दिल से प्यार करने लगी, मेरे घर में जो छोटे-छोटे प्यार दे थे, मैं उनको लव की वाइब्रेशन्स देने लगी, उनको सबह यह मेरे लिए बिल्कुल एक नया एहसास था, जहां तक पशुपक्षों की बात है, मैं पूरी जिन्दगी वैस्ट होने के कारण मेरे घर में कोई पैट नहीं था, लेकिन एक दिन अचानक एक छोटा बिल्ली का बच्चा मेरे आंगन में आ गया, और यह भी बड़ा ही सु मेरानी की सीमा नहीं रही, वो बिल्ली का बच्चा दुबारा से अपने नियत समय पर वहां आ गया, तो मैंने इस चीज़ को महसूस किया, कि यह सब जो जानवर हैं, जो भी प्रकरती है, यूनिवर्स है, हम उससे कनेक्टेड हैं, अगर हम कोई भी, अगर हम इनको प्यार देते हैं, तो यह हमें डबल प्यार देते हैं, बदले में, इस तरीके से ध्यान में आने से पूर्व, धन्यवाद, थैंक्यू, ग्रैटिचूट, जैसे भारी-भारी शब्द मेरे डिक्ष्णरी में तो थे, लेकिन मैं इनसे कनेक्टेड नहीं थी, मुझे पता नहीं था, हम अंजाने में भी किसी को धने माद और थैंक्यू कह दिया करते थे, लेकिन मुझे यह लगता है, कि ऐसे जादूश रब्द हैं, जिने की हमें 24 इटू 7 अपने में उतार लेना चाहिए, और जो आप किसी भी चीज़ को जब आप लव वाइब्रेशन्स देते हो, जो मैंन वो आपको रिस्पॉंस वापिस देते हैं, उस चीज़ का, मेरे घुटनों में काफी दर्द रहा करता था, ध्यान में आने से पहले, और डॉक्टर ने मुझे दो साल पहले ही ऑप्रेशन की सलाह दे दी थी, लेकिन मैं अपने मन से इसके लिए तयार कभी हुई नहीं थी, और मेरी फ्रेंड्स वगरा ने सबने सर्चरी करवा ली थी, और वो मुझे कहा करती थी कि तुम भी इतनी तकलीफ उठा रही हो, तो सर्चरी करवा लो, लेकिन इंदा में टाइम लॉक्डाउन हो गया, और वो पिरिट तो मेरे लिए जैसे वरदान बंद के आया, क्योंकि मैं ध्यान में भी आ गई, और ध्यान में आने के कुछ समय के पश्चात, मैंने इस चीज़ को महसूस किया, कि मेरा जो धर्द है, वो धीरे-धीरे कम हो रहा है, और वाकई ही वो कम हो रहा है, अब वो शायद 20 आ 30 पसेंट रह गया है, और मुझे पूरा विश्वास है, कि वो धर्द बहुत जल्दी ही समाप्त हो जाएगा, यह मुझे पूरा विश्वास है, पिरामिट उर्जा को भी मैं नहीं जाना, 2010 में मेरी राइट आई में रोश्णी धीरे-धीरे कम होनी शुरू हो गई थी, क्योंकि मुझे ड्राइ एमडी की तकलिफ थी, जिसमें कि हदिया था कि आपकी आँख कभी भी ठीक नहीं हो सकती और इसका कोई भी इलाज नहीं है, आपको इसको ऐसे ही स्विकार करना पड़ेगा, और इसको यह बात मैंने अरुना जी से शेयर की, तो अरुना जी ने मुझे आई पिरामिट दिया, तो मैं उस आई पिरामिट का इ नहीं किया था, क्योंकि मैं इस जगत में बिल्कुल नहीं हो, अरुना जी ने मुझे कहा कि हम शास्त्री जी के घर चलते हैं, और वहां वहां पिरामिट बना हुए, आप वहां भी चलिए, तो मैंने ठीक है, मैं उनके साथ गई, और मेरा वहां का एक्सपिरियंस सिरफ 10 मि के ध्यान में हैं, मेरे अंदर इतनी ज्यादा उर्जा आ गई, इतनी ज्यादा उर्जा आ गई, मेरा शरीर बिल्कुल गर्म हो गया, जो मेरी इच्छा थी कि मैंने पिरामिट के नीचे ध्यान नहीं किया, वो मेरी इच्छा उसी शर्ण पूरी हो गई, जब आप कोई इच करती आपका साथ देती है, युनिवर्स आपका साथ देता है, और मैंने वहां संकल्प भी किया, कि मैं भी अपनी जिंदगी में एक पिरामिट का निर्मान जरूर जरूर करवाऊंगी, यह सब बातें कहते हुए, मैं अरुना जी का अपने मन से बहुत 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 धन्यव बड़ी और मैं अंधकार से प्रकाश की और आई, मैं पिता महापत्री जी का भी बहुत बहुत साधर उनको प्रणाम करती हूं, मेरे दिल में उनके लिए बहुत ज्यादा आदर और रिस्पेक्ट है, और मैं आशा, मैं ये विश्वास करती हूं कि हमारी धरती बहुत जल् किल कलाईगी दने माद.